और महाराज जी, हनुमान जी के बारे में एक बहुत दिलचस्प बात यह है कि जैसे हनुमान चालीसा में राम जी का नाम ज़्यादा है। एक बार जब मैं छोटा था तो रामभद्राचार्य जी आए थे हमारे स्कूल में, तो उन्होंने एक बड़ी छोटी सी कथा प्रसंग सुनाया कि जब तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिख ली और कहा कि अब आपकी वजह से सब कुछ हुआ है तो आपके लिए भी हम लिखना चाहेंगे, तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं नहीं मेरे लिए कुछ मत लिखो, आपने प्रभु के लिए लिख दिया बहुत है। लेकिन तुलसीदास जी कहे नहीं, मैं तो, मुझे तो कुछ लिखना है, तो लिखना शुरू किया, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। अब हनुमान जी गुस्सा होकर गदा लेके दौड़ पड़े कि मेरी तारीफ मत करो, तो अगली लाइन रामदूत अतुलित बलधामा। तो राम राम का नाम लेकर हनुमान चालीसा में बहुत किया गया है।
देखो तुलसीदास जी, मैं तो ये बात कई जगह बोल चुका हूँ। हनुमान चालीसा शुरू कहाँ से होता है? श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी, बरनउँ रघुवर विमल जसु, जो दायक फल चारी। बुद्धिहीन तन जान के सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देव मोहि हरऊ कलेश विकार। क्या आया? श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनउँ रघुवर।
सुधारे रघुवर।
लिखना क्या चाहिए? बरनउँ हनुमत। बाद में रामदूत तो कितनी पीछे चला गया।
हम्म।
तुलसीदास जी जैसा विद्वान कौन है? इसलिए मैं जगह जगह कहता हूँ ना भाई, हनुमान जी के मंदिर में जाओ तो बार बार जाकर के कह दो जय हनुमान जय हनुमान, सुनेंगे ही नहीं। ये सब यहीं से उठाया हमने कि तुलसीदास जी की चतुराई देखो, हनुमान चालीसा शुरू कर रहे हैं। पूरे आज तक दुनिया कहती है हनुमान चालीसा में हनुमान जी की पावर है, लेकिन स्टार्टिंग कहां से कर रहे हैं? बरनउँ रघुवर विमल जसु। जैसे हम कहते हैं ना बरनउँ रघुवर, अब मैं श्री गुरु चरण सरोज रज, अपने गुरुदेव भगवान के चरणों की रज का अंजन बना करके अपनी आंखों में लगा करके बरनउँ रघुवर राम जी की कथा गाना शुरू कर रहा हूं। जहां कोई व्यक्ति राम कथा गाने का नाम ले ले, सबसे पहला आसन मेरे हनुमान जी मार लेते। अब उसके बाद आप उनको कितने, वो तो चुप बैठ गए, अच्छा राम कथा सुना रहा है, ठीक है सुनाओ। मौन होकर के रामचरित सुनबे को रसिया, जैसे ही इधर शुरू हुए फिर कितने ही कहते रहो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, वो सोचते हैं राम कथा ही कह रहा है, अच्छा कोई बात नहीं, चल अब सब सुख है तुम्हारी शरणा, और मनोरथ जो कोई जो मांगेगा मैं पूरा करूंगा। एक और सुंदरकांड विराम हुआ। सुंदरकांड अभी आपने कहा किसका है, मैंने भी कहा कि हनुमान जी का पूरा रोल है।
हम्म, हनुमान जी का।
सुंदरकांड जब विराम होता है तुलसीदास जी क्या लिखते हैं? सकल सुमंगल दायक रघुनायक गुणगान, सादर सुनई ते तरई भव, सिंधु बिना जलयान। शुरू कहां से किया? सकल सुमंगलदायक, विराम कर रहे हैं। रघुनायक गुणगान, किसका गुणगान?
रघु का, राम जी का।
राम जी का। और लिखना क्या चाहिए? श्री हनुमत गुणगान। तुलसीदास जी से किसी ने कहा एक कांड हनुमान जी के हिस्से में आया, ए बाबा उसमें तो लिख देते श्री हनुमत गुणगान। तुलसीदास जी कहते हैं अगर लिख दूं ना तो फिर करते रहना सुंदरकांड, ना तुम्हारे भूत भागेंगे, ना तुम्हारे पिशाच भागेंगे, ना तुम्हारे मनोरथ पूरे होंगे, ना तुम्हें सुख मिलेंगे, और हनुमान जी चुप बैठे रहेंगे। इसलिए लिख दिया ये रघुनायक का गुणगान है। हनुमान जी कहते हैं अच्छा सुंदरकांड राम जी का गुणगान है, चल बेटा अब सकल सुमंगल तेरी झोली में डाल दूंगा।